बिना मेरे टिकट मिले जब CONGRESS जीतेगी।
मुझे तो पचास हजार से हरवाया आप लोगों ने यार,
जब क्षेत्र से बिना मेरे टिकट मिलेगा जब CONGRESS जीतेगी।
और, और नहीं तो नहीं जीतेगी।
जीतेगी।
दिग्विजय सिंह ये कहते नजर आ रहे हैं कि अगर टिकट नहीं दिया तो हरवा दोगे। यहीं से आप लोगों ने मुझे लोकसभा का चुनाव पचास हजार वोटों से हरवाया था। दरअसल ये वीडियो भोपाल का है, जहां बैरसिया के बरखेड़ी देव गांव में पैदल परिक्रमा करने पहुंचे थे दिग्विजय सिंह। इस दौरान लोगों ने दिग्विजय सिंह का तिलक लगाकर स्वागत किया। वहीं एक टिकट के दावेदार के कुछ समर्थकों ने उसका नाम लेकर टिकट देने की वकालत करने लगे, जिस पर गुस्साए दिग्विजय सिंह ने उनको जमकर सुना दी।
देखो टिकट किसको मिलेगा मेरे हाथ में नहीं है, लेकिन बात यह है CONGRESS को जिता।
CONGRESS पार्टी के साथ है पूरा क्षेत्र।
CONGRESS ही जीतेगी अब के।
टिकट तो आप ऊपर से मिलेगा आपको।
और आप ध्यान दो
बिना मेरे टिकट मिले जब CONGRESस जीतेगी।
मुझे मुझे तो पचास हजार से हरवाया आप लोगों ने यार,
जब क्षेत्र से बिना मेरे टिकट मिलेगा जब CONGRESS जीतेगी।
और, और नहीं तो नहीं जीतेगी।
जीतेगी।
जीतेगी, जीतेगी,
तो ऐसे जीतेगी। टिकट टिकट कोई नहीं मिले, CONGRESS जीतेगी।
समस्या समझता है।
वो बच्चों हमने पैदा करे पेड़ पौधा करे देखा
अरे आपका पड़ोसी है, मेरे को मालूम है।
नहीं, पड़ोसी भी है और गांव का है।
पड़ोसी है और अच्छा है, लायक बच्चा है, गांव में
इन्हें हमारी समस्या का अनुभव
अब
स्वीकृत तो।
है।
वोटर लिस्ट का जरा ध्यान दो बस। ठीक ठीक।
दिग्विजय सिंह का ये वीडियो तेजी से वायरल हो रहा है। दरअसल दिग्विजय सिंह बुधवार को भोपाल के बरखेड़ी गांव पहुंचे थे, जहां पर उन्होंने अठारह किलोमीटर नंगे पैर पैदल चलकर देव परिक्रमा की थी। दिग्विजय सिंह के देव बरखेड़ी गांव पहुंचने से पहले रास्ते में जगह-जगह उनका स्वागत किया गया था। इसी दौरान एक जगह पर दिग्विजय सिंह का स्वागत करने के दौरान कुछ ग्रामीणों ने एक व्यक्ति के लिए टिकट की मांग की थी। फिलहाल पहले ही दिग्विजय सिंह ने टिकट के दावेदारों को साफ कर दिया है कि टिकट देना उनके हाथ में नहीं है। कमलनाथ सर्वे के आधार पर ही टिकट देंगे। हालांकि ये बात अभी तय नहीं है। जिन सड़सठ सीटों की जिम्मेदारी दिग्विजय सिंह ने ली है, कहीं ना कहीं उनके टिकट वितरण में दिग्विजय सिंह की भी मानी जाएगी। साथ ही कमलनाथ और ए आई सी सी के सर्वे से भी क्रॉस चेक किया जाएगा। भोपाल से इजहार हसन खान की रिपोर्ट, MP Tak.